हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमने हाफ ईयरली एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एक न्यू सीरीज स्टार्ट किया है, जिसमें हम क्लास सिक्स, सेवेंथ, एट्थ के साइंस के टॉपिक को क्विक रिवीजन करते हैं। तो आज इसी कड़ी में एक नया वीडियो लेकर आए हैं, जो कि हमारा है physical एंड chemical change, जो कि क्लास सेवेंथ का चैप्टर फिफ्थ है। अगर आज से पहले आपने सारे वीडियोस नहीं देखे हैं जो कि हमने chapter first, second, third, fourth के वीडियोस बना रखे हैं, तो प्लीज प्लेलिस्ट में जाकर के उन सारे वीडियोस को देखें। आज का जो टॉपिक है वो हमारा है physical एंड chemical change. तो इस टॉपिक में हम सबसे पहले बात करते हैं कि हमें क्या-क्या पढ़ना होगा। देखते हैं इस टॉपिक का एजेंडा क्या है, आज की क्लास में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे what is physical change, physical change क्या है। Then move करेंगे, फिर पढ़ेंगे chemical change, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे rusting of iron, then crystallization. इन सारे टॉपिक्स को हम डिटेल में डिस्कस करने के साथ-साथ कुछ इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन के बारे में भी समझेंगे। Physical properties include the shape, size, colour and state of a substance. यानी किसी भी ऑब्जेक्ट का क्या कलर है, क्या उसका स्टेट है, और स्टेट का मीन्स क्या है, वो लिक्विड स्टेट में है, सॉलिड स्टेट में है या गैसियस स्टेट में है। अगर मान लीजिएगा वाटर है, वो हमारा, हमने उसको क्या कर रखा है, रेफ्रिजरेट में रख दिया है, जिसकी वजह से वो सॉलिड हो गया है। अब इसको हम हीट प्रोवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम क्या कह सकते हैं, वाटर की दो स्टेट्स हैं, सॉलिड और यहाँ गैस। इसके साथ साथ अगर हम गैसियस को ठंडा करेंगे तो फिर से ये क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि वाटर की कितनी स्टेट्स हैं, थ्री स्टेट्स हैं, solid, liquid, gas. I hope आपको समझ में आया होगा। अब हमें समझ में तो आ गया physical प्रॉपर्टीज क्या है, लेकिन अब हम बात करते हैं physical change के बारे में। Any change to physical property of a substance is called physical change. यानी किसी भी सब्सटेंस की अगर physical प्रॉपर्टीज में चेंज होता है, यानी उसके शेप में चेंज होता है, उसके कलर में चेंज होता है, अगर उसके साइज में चेंज होता है और उसकी स्टेट में चेंज होता है, तो हम कह सकते हैं कि वो हमारा क्या है, physical change है। मान लीजिएगा कि अगर हमने किसी भी ऑब्जेक्ट को सॉलिड था, उसको हमने हीट प्रोवाइड किया और वो हमारा लिक्विड में कन्वर्ट हो गया, तो हम क्या कहेंगे कि ये हमारा physical change है। आगे समझते हैं, physical change are usually reversible as no new substances form. यानी जो हमारे physical change होते हैं वो जनरली रिवर्सिबल होते हैं, लेकिन वहां कोई नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता। जैसे कि समझिएगा, अगर मैं इलास्टिक लूं और उसको क्या कर दूं, मैं खींच दूं, तो वो स्ट्रेच हो जाएगी, फिर से वापस कर लो, फिर से उसी शेप में आ जाएगी। तो यानी उसकी physical प्रॉपर्टीज में तो चेंज हुआ है, उसका शेप में तो चेंज हुआ है, लेकिन वापस से उसी इलास्टिक को वापस आ जाएगा। तो ये हम क्या कह सकते हैं, ये हमारा physical change है। आगे, it is the same substance but with change physical properties, यानी ये सेम सब्सटेंस रहता है लेकिन इसकी physical प्रॉपर्टीज में परिवर्तन आता है। जैसे कि समझिएगा, मैं आपको कहूं अगर क्या एक कांच का गिलास लिया, उसको मैंने तोड़ दिया, अब मैं आपसे पूछता हूं क्या यह हमारा रिवर्सिबल है? नहीं। इसीलिए तो वर्ड यूज किया गया है जनरली और यूजुअली, यानी आमतौर पर ऐसा होता है लेकिन सारे नहीं होते, लेकिन इसको रिवर्सिबल नहीं है। लेकिन क्या हुआ है, इसके physical प्रॉपर्टीज में परिवर्तन आया है, उसके शेप में चेंज हुआ है, लेकिन रहा तो ग्लास ही है। क्या कोई नया सब्सटेंस फॉर्म हुआ है? नहीं। अगर नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं हुआ है तो ये हमारा कैसा है, ये हमारा physical change है। आगे हम समझते हैं एग्जाम्पल को। क्रशिंग एक कैन, तो आप क्या करते हो कि कैन को तोड़ देते हो, मरोड़ देते हो, उससे क्या उसका शेप चेंज हुआ है, लेकिन रहा तो वही है। तो आपको physical change में दो चीजें ध्यान रखना है, no new substance form, no new substance form, कोई भी नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता है, और जनरली कैसे होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं। ये दो पॉइंट ध्यान रखो। आमतौर पर सारे जितने भी physical changes होते हैं वो कैसे होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं। जैसे मेल्टिंग ऑफ आइस क्यूब, तो जो भी अगर हम आइस क्यूब को मेल्ट करके लिक्विड में कन्वर्ट कर दें तो लिक्विड को भी तो हम सॉलिड में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो ये भी हमारा क्या है, physical change है। बॉइलिंग ऑफ वाटर, जब वाटर को बॉइलिंग करते हैं तो लिक्विड से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होता है, तो ये भी हमारा क्या है, physical प्रॉपर्टी है। अगला मिक्सिंग सैंड विथ वाटर, जब हम सैंड और वाटर को मिक्स करते हैं तो क्या कोई नया सब्सटेंस बनता है? नहीं, तो हम ये भी क्या कह सकते हैं, physical change है। ब्रेकिंग ऑफ ग्लास, ये भी हमारा physical change है। डिसॉल्विंग शुगर इन वाटर, ये भी हमारा physical change है, क्योंकि कोई भी नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं हो रहा है, केवल दो सब्सटेंस का क्या हो रहा है, मिक्स हो रहा है। आगे श्रेडिंग ए पेपर, पेपर पर श्रेडिंग करना। आगे कोपिंग वुड, जो वुड को फाड़ना। इस तरीके से जो भी हमारे ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं, ये हमारे physical change के एग्जाम्पल हैं। I hope आपको समझ में आया होगा physical change क्या होता है। अगर मैं आपके लिए पूरा समराइज करूं तो क्या है समराइज, कि physical change होते हैं वो हमारे रिवर्सिबल होते हैं और कोई भी नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं chemical change. एक chemical change in which one or more new substance form is called chemical change. यानी जो chemical change वो होते हैं जहां एक से ज्यादा न्यू सब्सटेंस फॉर्म हो जाएं तो हम उसे क्या कहेंगे कि ये हमारा chemical change है। अगला, usually chemical change is involve as a chemical reaction which form a new product. यानी ये जो chemical change है ये केमिकल रिएक्शन के फॉर्मेट में होता है जहां न्यू सब्सटेंस फॉर्म होता है। और जनरली हमारी जो केमिकल रिएक्शन होते हैं वो इरिवर्सिबल होते हैं, जैसे कि रस्टिंग ऑफ आयरन और बडिंग, बर्निंग ऑफ वुड। यानी जो रस्टिंग ऑफ आयरन है और बर्निंग ऑफ वुड है, क्या ये वापस लाए जा सकते हैं? अगर किसी भी लकड़ी को हम बर्न कर दें क्या उसको वापस कन्वर्ट किया जा सकता है? नहीं। किसी भी सब्सटेंस में अगर जंग लग गई है, अगर आयरन में जंग लग गई है, तो क्या हम उसे वापस कर सकते हैं? हाँ, उसको हटाया जा सकता है, लेकिन वापस से उसी कंडीशन में नहीं लाया जा सकता। आया समझ में? तो हम कह सकते हैं कि जो हमारे chemical changes होते हैं वो हमारे इरिवर्सिबल होते हैं। देखो यहाँ एक वर्ड यूज हुआ है chemical change और केमिकल रिएक्शन। तो chemical change तो हमें समझ में आ गया है, अब हमें समझना है what is chemical reaction. Chemical reaction क्या होता है समझते हैं। A chemical reaction is the process that transfer one or more substance are called reactant into one or more different substance is called product. यानी जो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ न्यू सब्सटेंस है उस रिएक्शन को क्या कहते हैं? केमिकल रिएक्शन कहते हैं। समझिएगा, जैसे मैं आपसे कहूं कि हमारा Mg प्लस O2, तो ये जो रिएक्शन हुआ हमारा MgO बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। देखो ये मैग्नीशियम है जो कि एक मेटल होता है और उसको हमने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं इनको कहते हैं रिएक्टेंट। क्या कहते हैं? रिएक्टेंट्स। और जो हमारे आउटकम है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं प्रोडक्ट। क्या कहते हैं? प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट क्या है? Reactant are those substance which participate in a chemical reaction. ऐसे सब्सटेंस जो किसी भी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? रिएक्टेंट कहते हैं। What is product? The outcome of the chemical reaction is called product. जो केमिकल रिएक्शन का आउटकम है, यहां क्या मिला है? MgO, मैग्नीशियम ऑक्साइड। ये हमारा क्या है? आउटकम है। इसे हम क्या कह सकते हैं? ये केमिकल रिएक्शन है। अब सर हमें कैसे पता चलेगा कि कोई भी केमिकल रिएक्शन हुआ है? समझिएगा, अगर किसी भी सब्सटेंस का, अगर किसी भी सब्सटेंस का कलर चेंज हो जाए, change in colour, change in colour, तो हम कह सकते हैं ये केमिकल रिएक्शन है। दूसरा, evolution of gas, evolution of gas, यानी अगर किसी भी केमिकल रिएक्शन के ड्यूरेशन में गैस फॉर्म हो जाए तो हम उसे क्या कहेंगे कि ये भी केमिकल रिएक्शन है। तीसरा, अगर किसी भी केमिकल रिएक्शन में टेम्परेचर चेंज हो जाए, तब भी हम कह सकते हैं कि ये केमिकल रिएक्शन है। तो यानी किसी भी सब्सटेंस में अगर हमारा टेम्परेचर चेंज हो जाए, कलर चेंज हो जाए, इसके साथ साथ जो इवैल्यूएशन ऑफ गैस हो, गैस का फॉर्मेशन हो जाए, तो हम क्या कह सकते हैं, ये केमिकल रिएक्शन है। तो भैया एग्जाम्पल क्या होते हैं केमिकल रिएक्शन के, समझते हैं। जैसे कि फोटोसिंथेसिस, ये क्या है, हमारी एक केमिकल रिएक्शन है। आयरन में जंग लगना, ये भी हमारी क्या है, केमिकल रिएक्शन है। वुड का बर्न होना, ये भी हमारी क्या है, केमिकल रिएक्शन है। इसके साथ साथ डाइजेशन भी क्या है, हमारी केमिकल रिएक्शन है। मेकिंग ऑफ कर्ड, जो कर्ड दूध से कर्ड का, मिल्क से कर्ड का बनना, ये भी हमारी क्या है, केमिकल रिएक्शन है। तो देखो, क्या कर्ड बनने के बाद क्या हम उसे वापस मिल्क में कन्वर्ट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो ऐसे सब्सटेंस को क्या कहते हैं, chemical change. तो अगर मैं कंपैरिजन करूं दोनों में, केमिकल रिएक्शन में और chemical change और जो physical change है उनमें अगर मैं कंपैरिजन करूं, तो आप सिंपल सी दो बातें याद रखिएगा कि जो हमारे physical change होते हैं यहाँ कोई भी न्यू सब्सटेंस फॉर्म नहीं होते, जबकि केमिकल रिएक्शन में न्यू सब्सटेंस फॉर्म होते हैं। दूसरा, ये केमिकल रिएक्शन होती हैं वो नॉन रिवर्सिबल होती हैं, वापस इन्हें कन्वर्ट नहीं किया जा सकता, जबकि जो हमारी physical change होते हैं वो जनरली रिवर्सिबल होते हैं। जनरली या यूजुअली, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, इसीलिए यूज किया जा रहा है क्योंकि सारी रिवर्सिबल नहीं होती है। जैसे मान लीजिएगा मैंने ये पेपर लिया और इस पेपर को मैंने फाड़ दिया, क्या आप फिर से किसी भी मेथड से इसे जोड़ सकते हैं? हाँ सर, टेप लगा देंगे, लेकिन आपको जनरली आमतौर पर ये हमें ऐड करना होता है, क्या ये होगा? नहीं होगा। तो that's mean ये हमारा केवल physical change है क्योंकि शेप में चेंज हुआ है, लेकिन इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते। आया समझ में या नहीं? I hope आपको समझ में आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहली इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन समझते हैं, मेटल ऑक्साइड। ये या फिर मेटेलिक ऑक्साइड बोले या मेटल ऑक्साइड बोले, एक ही बात है। क्या कहते हैं? The formation of metal oxide is the example of chemical change. यानी जो मेटल ऑक्साइड है वो क्या है हमारा, एक एग्जाम्पल है केमिकल रिएक्शन का या chemical change का। They are formed by the reacting of the oxygen. यानी ये किससे फॉर्म होती है? जब भी हम ऑक्सीजन से रिएक्ट कराते हैं उसके साथ फॉर्म होते हैं। तो यही तो एग्जाम्पल हमने यहां दिया था, तो वही सेम एग्जाम्पल इधर है। तो हम क्या करते हैं, मैग्नीशियम रिबन को, आपके चैप्टर में एक एक्टिविटी है एनसीईआरटी बुक में कि मैग्नीशियम रिबन को बर्न करते हैं। तो जब हम मैग्नीशियम रिबन को बर्न करते हैं, बर्न करना, किसी भी सब्सटेंस को बर्न करना, इसका मतलब होता है केमिस्ट्री में कि हम उसे ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा रहे हैं। इसीलिए इसको क्या लिखा है, O2 के साथ रिएक्शन किया है। मैग्नीशियम को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया है। तो अब आप बता सकते हो कि जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन्हें क्या कहते हैं, रिएक्टेंट कहते हैं। जो आउटकम है वो क्या है हमारा, प्रोडक्ट है। केमिकल रिएक्शन का जो आउटकम है वो क्या हमारा, प्रोडक्ट। तो ये हमारा एग्जाम्पल है मेटालिक ऑक्साइड का। आपके लिए एक बार मैं समराइज कर देता हूं। मेटल ऑक्साइड को कैसे बनते हैं? जब किसी भी मेटल को बर्न किया जाता है तो वो वो मेटेलिक ऑक्साइड बनते हैं। इसी में हमने एग्जांपल लिया है मैग्नीशियम रिबन को। जब मैग्नीशियम रिबन को बर्न करते हैं तो वो क्या होता है, तो वो बर्न होकर के मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। जो उसका एश बचता है, जो उसका राख बचता है, वो कैसा बचता है, वो व्हाइट कलर का होता है। और जनरली वो कैसा है, ये हमारा केमिकल रिएक्शन है। आया समझ में? आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं और समझते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन। यानी रस्टिंग ऑफ आयरन क्या है? देखो, when the iron come in the contact with oxygen and water, जब आयरन वाटर और ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो it's reacts and form a red colour substance over it, it is called rust. यानी जब भी हमारा आयरन ऑक्सीजन और वाटर के कांटेक्ट में आता है तो आपने देखा होगा ये रेड सब्सटेंस है, ये जो रेड कलर सब्सटेंस है ये क्या है, रस्ट लगना या जंग लगना है। तो ये हमारी केमिकल रिएक्शन है, ध्यान रखना। फोर एफ ई, एफ ई क्या है, आयरन का एक सिंबल है। एच टू ओ क्या है, ये वाटर का हमारा कंपाउंड फॉर्मूला है। इसके साथ साथ जो F E two O three into H two O है, ये रस्ट का केमिकल फॉर्मूला है। आया समझ में? तो ये एक केमिकल रिएक्शन होता है और ये बहुत स्लो केमिकल रिएक्शन होता है। अब सर ये तो पता चल गया है कि रस्टिंग क्या होता है और कैसे लगती है, इसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, इसको बचा कैसे सकते हैं कि जंग ना लगे। तो देखो भैया, सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, बाय अप्लाइंग पेंट इन और आयरन। तो हम समझते हैं कैसे हम इन्हें प्रिवेंट कर सकते हैं by applying paint on iron object so that can not come in the contact with oxygen and moisture in the environment. यानी पहला चीज हम कर सकते हैं वो हम कर सकते हैं पेंट। किसी भी आयरन के मेटल के आयरन का रॉड हो या कोई भी सब्सटेंस है जिस पर जंग लगने से बचाना है, वो हम क्या कर सकते हैं, पेंट कर दें, सो that क्या है वो ऑक्सीजन के और वाटर के कांटेक्ट में डायरेक्ट ना आए, जिसकी वजह से जंग नहीं लगेगी। दूसरा क्या कर सकते हैं, दूसरा उसके ऊपर ऑयलिंग या ग्रीसिंग कर सकते हैं। इससे भी क्या है कि वो जो वाटर है या फिर ऑक्सीजन उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएगा तो जंग नहीं लगेगा। और तीसरा इंपॉर्टेंट मेथड है वो क्या है, गैल्वेनाइजेशन। गैल्वेनाइजेशन क्या होता है समझते हैं। The process of depositing zinc on the surface of iron to prevent rusting is called galvanization. यानी गैल्वेनाइजेशन एक केमिकल रिएक्शन होता है जिसके थ्रू क्या करते हैं, जिंक, जिंक मेटल की सरफेस चढ़ा देते हैं किसके ऊपर, आयरन के ऊपर, सो that कि जो आयरन कांटेक्ट में ना आए किसके, मॉइस्चर में और वो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में नहीं आएगा तो उसमें क्या जंग लगेगी ही नहीं। I hope आपको ये भी समझ में आया होगा कि गैल्वेनाइजेशन क्या है।
देखो, अभी तक हमने physical change, chemical change ये पढ़ लिया है, इसके साथ साथ हमने केमिकल रिएक्शन पढ़ लिया है और ये भी पढ़ लिया है कि केमिकल रिएक्शन के बारे में हमें कैसे पता चलेगा। इसके साथ साथ हमने रस्टिंग और गैल्वनाइजेशन जैसे इंपॉर्टेंट टर्म्स को भी पढ़ लिया है। आगे बढ़ते हैं और ये हमारा लास्ट टॉपिक है जो कि है क्रिस्टलाइजेशन। क्रिस्टलाइजेशन क्या है? The process of forming crystal from the solution is called crystallization. यानी जो सॉल्यूशन है उससे हमारे क्रिस्टल का बनना ही क्या कहलाता है? क्रिस्टलाइजेशन कहलाता है। जैसे एग्जांपल लेते हैं, जैसे आपने देखा होगा टेबल सॉल्ट, ये कैसे बनता है? तो जनरली क्या होता है, ओशियन के साइड में फार्मर इस तरीके से अपनी छोटी-छोटी क्यारियां बना लेते हैं या गड्ढे बना लेते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है, ओशियन वाटर आ जाता है और ये क्या होता है, वाटर क्या होता है, जब हीट मिलेगी तो ये वाटर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ क्या बचेगा, सॉल्ट। इस सॉल्ट को इकट्ठा कर लिया जाता है और इसे, ए, फिर मार्केट में बेच दिया जाता है। तो ये प्रोसेस जब किसी भी सॉल्यूशन से क्रिस्टल फॉर्मेशन होने की प्रोसेस क्या कहलाती है, क्रिस्टलाइजेशन कहलाता है। तो I hope आपको ये भी समझ में आया होगा। बेसिकली ये बहुत छोटा टॉपिक था, इसलिए ये आसानी से कम समय में कंप्लीट हो गया है। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट्स हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखें, सो that मैं उन डाउट्स पर एक शॉर्ट वीडियो लाऊं और आपके सारे डिसॉ-, अ, जो भी डाउट्स हैं उनको रिजॉल्व कर सकूं। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अच्छा, आप लोगों ने, मैंने आप लोगों के लिए फ्रैक्शन का टॉपिक का वीडियो बना रखा है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज जाएं और उस टॉपिक को कंप्लीट करें। इसके साथ साथ अगर आपने अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज ज्वाइन करें, जहां आपको सेशन अपडेट, ई नोट्स और इसके साथ साथ सेशन पीडीएफ के साथ साथ आपको क्विजेस भी करने को मिलती हैं। तो इस तरीके के और भी वीडियोस के लिए आप अपने कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन दें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। I hope you enjoy this class. Thanks for joining. Have a great day.